बेशक सभी का किस्मत एक जैसा नहीं होता है, लेकिन एक टैरो कार्ड किस्मत बदलने में सहायक हो सकता है। एक सही मार्गदर्शन हमारे भविष्य को उज्जवल बना सकता है। जानिए ओशो टैरो कार्ड के द्वारा Kismat Connection और ओशो टैरो कार्ड के मार्गदर्शन मेरे द्वारा सिर्फ और सिर्फ BCN news channel पर। नमस्कार प्रिय दर्शकों, जैसे हम भविष्य दर्पण दर्शन कार्यक्रम में हम राशियों के बारे में जानते हैं। अभी ये नया साल अपना 2023 चालू होगा और अपना ये 12 राशि वालों के लिए मेष से लेकर मीन तक का 12 राशि वालों के लिए ये नया साल 2023 कैसे रहेगा जानेंगे एक एक करके। तो दर्शकों, पहले जानते हैं मेष राशि के बारे में। देखिए, मेष राशि वालों को आ, 2022 में काफ़ी कुछ चुनौतियां रहा, परेशानी वाला भरा रहा पल रहा उनके लिए, खर्चे बहुत रहे उनके और कामकाज को लेके भी परेशान रहे, पर्सनल लाइफ को भी लेके परेशान रहे मेष राशि वाले। लेकिन कामकाज में उतना आ, बहुत ऐसा उतार चढ़ाव कम ही रहा, लेकिन जितना उनका एक्सपेक्टेड उनका एफर्ट्स था, जितना उन्होंने एक एफर्ट डाला कामयाबी पाने के लिए, उतना नहीं मिल पाया ये 2022 में। अरे 2023 में मेष राशि वालों को कामयाबी अच्छा मिलेगा। पार्टनरशिप्स अगर करते हैं तो उनको सहयोग अच्छा मिलेगा। 2023 अप्रैल के बाद जो मेष राशि में गुरु का गोचर होगा उनके लिए बहुत अच्छा रहेगा। और अभी जनवरी में 17 तारीख को शनि महा शनिदेव शनि महाराज अपने मीन राशि सॉरी मकर राशि से ले कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो वही जो गोचर है, दो गोचर मेष राशि वालों के लिए बहुत फायदेमंद रहेगा। नया काम शुरू होगा, नया कामकाज चालू करेंगे और नए उनको एक कॉन्टैक्ट्स मिलकर दोस्तों में विस्तार होकर उनका कामकाज बढ़ने का योग होता, लाभ भी बहुत अच्छा मिलने का योग है। और जिनको जिन्होंने ब्लूप्रिंट बना के रखा है, भाई हमको ऐसे ऐसे पुराने काम शुरू करने हैं, नया कुछ काम शुरू करना है, वो सारे पुराने नए काम दोनों भी उनके संपन्न होते दिखाई दे रहा है। बच्चों से उनको अच्छा योगदान या फिर बच्चों से उनको अच्छा सपोर्ट मिलने का योग बनता है मेष राशि वालों को। मैरिड लाइफ अच्छा रहेगा, हेल्थ अच्छा रहेगा। लेकिन जो लोग थोड़े से लीवर संबंधित, थोड़ा डायबिटीज संबंधित या फिर किडनी संबंधित जो परेशानी से ऑलरेडी जूझ रहे हैं मेष राशि वाले, उनको थोड़ा सा सावधान रहना पड़ेगा। आ, बाकी मेष राशि वालों के लिए एज सच कॉमन लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा ये साल। नया कुछ काम शुरू करने का योग बनता, नया भाग्योदय के मौके मिलेंगे। और जो लोग सर्विस में हैं यानी जो प्रोफेशनल कामकाज में हैं, उनके लिए मेष राशि, उन मेष राशि वालों के लिए ये साल बहुत अच्छा साबित होने वाला है। आ, कुल मिला के मेष राशि वालों के लिए 2023 2022 के मुकाबले बहुत अच्छा जाने वाला है। अच्छे चीज होंगे और लाभ ज़्यादा मिलने का योग बनता है 2023 में लाभ मेष राशि वालों को।
दूसरा है दर्शकों अपना वृषभ राशि। वृषभ राशि शुक्र का राशि है। देखिए, वृषभ राशि वालों को पिछला साल 2022 अच्छा रहा, काफ़ी कुछ उनको लाभ भी प्राप्त हुआ उसमें, और जो जो चीज़ों से उनको थोड़ा सा कमियों से जूझ रहे थे वो सारी चीज़ 2022 में मिले। 2023 में क्या होगा? देखिए, 2023 में जैसे ही गुरु गुरु महाराज बृहस्पति अपना मीन राशि से अपना मेष राशि में प्रवेश करेंगे 2023 के अप्रैल में, तब उनको थोड़े से तीर्थ यात्रा करने के योग बनते हैं, घूमने फिरने का योग बनता है ज़्यादा, और थोड़ा सा शुभ कार्य के लिए खर्चे होने के योग बनते हैं उनके। हालांकि जो बीमारग्रस्त लोग हैं वृषभ राशि वाले, पहले से जो बीमार चल रहे हैं, उनके बीमारी में थोड़ा सा निजात मिलना और रिलीफ मिलने का योग बनता है। और वृषभ राशि वालों के लिए नया कुछ काम करने का योग बनता है। और शनि वृषभ राशि वालों के शश योग, शश राजयोग का निर्माण कर रहे हैं दशम में, केंद्र में आकर शनिदेव। तो शनिदेव के दशम में अपने स्वक्षेत्रीय गोचर होने के चलते वृषभ राशि वालों को बहुत अच्छा कामकाज, नया काम करने का योग मिलता है। नए आयाम उनको बनेंगे कामकाज में, और जो लोग प्रमोशन के इच्छुक हैं उनको प्रमोशन मिलेगा, प्रमोशन का नए योग बनते हैं। वृषभ राशि वालों को नया प्रॉपर्टी, नया कुछ मकान, नया गाड़ी कुछ लेने का योग बनता है, उस पर खर्चा होने का योग बनता है 2023 में। खास करके वृषभ राशि वालों के लिए ये साल थोड़ा सा अपने दोस्तों से हो गया, अपने लाभ से हो गया, यानी प्रॉफिट ऑफ मार्जिन से हो गया, और थोड़ा सा अपने बड़े भाई से थोड़ा सा उनको थोड़ा सा इन चीज़ों में थोड़ा सा सावधान रह के थोड़ा सा काम करना अच्छा रहेगा। कुल मिला के वृषभ राशि वालों के लिए 2023 मध्यम रहेगा, बहुत ना बुरा रहेगा ना बहुत अच्छा रहेगा, मध्यम रहेगा। लेकिन हेल्थ वाइज जो लोग पुराने हेल्थ पुराने रोगों से जो पीड़ित हैं, जो परेशान हैं, उनको थोड़ा रिलीफ मिलेगा गुरु के गोचर के चलते। हो सके तो क्या करना चाहिए वृषभ राशि वालों ने, गुरुवार के दिन कोई भी भगवान के मंदिर, खास करके कोई गुरु के मंदिर अगर जाकर आ सकते तो अच्छा, नहीं हो सकता तो नज़दीक में कोई भी मंदिर है, वो भगवान का मंदिर, हनुमान जी का, भगवान शंकर का, गजानन बाबा का या साईं बाबा का जो मंदिर है, उस मंदिर में जाके दर्शन कर सकते हैं, वृषभ राशि वाले अच्छा रहेगा। अगला है अपना मिथुन राशि। मिथुन राशि जैसा आपको सब मालूम है बुध का राशि है। अब पिछला साल यानी 2022 अभी जो चला है, जो वो 2022 उनके लिए अच्छा नहीं रहा, आ, उतना खास नहीं रह पाया 2022 उनके लिए। हालांकि स्ट्रगल उन्होंने काफ़ी देखा है दो साल से, कामकाज को लेके, पैसे पानी को लेके, फैमिली को लेके, और झूठ यानी उनके ऊपर कुछ ऐसे छोटे मोटे अपवाद होना, ये सब चीज़ों से उनको बहुत त्रस्त हुए हैं ये साल थोड़ा। आ, लेकिन अभी देखो 2023 में क्या होगा, मिथुन राशि वालों को सबसे बड़ा बात उनके लिए क्या रहेगा, एक तो गुरु उनके ग्यारहवें भाव में गोचर करेंगे, जिसकी वजह से उनके आमदनी में बढ़ोतरी होगा, कामकाज में सुधार होगा, जिनको प्रमोशन नहीं मिला उनको प्रमोशन मिल सकता है और प्रॉफिट ऑफ मार्जिन, जो बिजनेस करते हैं प्रॉफिट ऑफ मार्जिन बहुत अच्छा रहेगा। और जो लोग सर्विस में हैं, जो प्रोफेशनल कामकाज करते हैं, ऑफिस में काम करते हैं, उनके लिए प्रमोशन मिलने का योग बनता है। मिथुन राशि वालों के लिए बच्चों से भी बहुत अच्छा एक योग बनता है, उनको बच्चों से भी अपना एक फायदा मिलना या फिर सपोर्ट मिलना और बच्चों के थ्रू उनको कुछ लाभ होने का योग बनता है। मिथुन राशि सबसे बड़ा है रहेगा मिथुन राशि वालों को ये जो शनिदेव का गोचर है, यह अपना आ, मकर राशि से कुंभ राशि में जो गोचर करेंगे, शनिदेव प्रवेश करेंगे कुंभ राशि में, ये उनका ढैया का जो अभी तक का ढाई साल से जो ढैया चल रहा था, उस ढैया से उनको मुक्ति मिलेगा। जो परेशान थे ढैया को लेके, कामकाज को, हेल्थ को लेके, कामकाज को लेके, पैसे को लेके, ये परेशानी से उनको निजात मिलेगा, वो उनसे मुक्ति मिलेगा और नया उन्नति, नया प्रमोशन, नए जिंदगी में नई खुशियों का उनको स्वागत करने के लिए तैयार रहे 2023 में। 2023 में आ, आ, मिथुन राशि वालों के लिए नया काम काज, नया उन्नति, नया खुशखबरी सब मिलने का योग बनता है। कुल मिला के 2023 मिथुन राशि वालों के लिए अच्छा जाना संभव है, अच्छा जाएगा। अगला है दर्शकों अपना कर्क राशि, जो चंद्र का राशि है। देखिए कर्क राशि वालों के लिए ये जो 2023 साल है ये बहुत ही मिला जुला रहने वाला है, मध्यम स्तर का बोल सकते हैं। इसमें कारण क्या है, एक तो गुरु का गोचर उनके दशम में राहु से पीड़ित एक गुरु चंडाल योग में हो रहा है, वो उतना उनके लिए खास नहीं रहेगा, कामकाज में कंफ्यूजन रहेगा, क्या करे क्या नहीं करे कैसे करे, उसको लेकर कंफ्यूज रहेंगे। अगर कोई प्रॉपर्टी का काम कर रहा है उसमें भी उनको परेशानी थोड़ा दिखाई देगा, हालांकि वो प्रॉपर्टी का काम संभव हो पाएगा लेकिन अड़चनों के साथ होगा। लेकिन सबसे बड़ा इशू क्या रहेगा कर्क राशि वालों के लिए, उनको ढैया चालू होगा। ये ढैया अभी जो 2023 के जनवरी में चालू होगा, ये ढाई साल चलने वाला है, जिसके वजह से उनको कामकाज में परेशानी रहेगा और पैसे पाने का तकलीफ हो सकता है और उनके ऊपर झूठे आरोप लगना या बहुत काम का बोझ बढ़ जाना, यानी एक आदमी को चार आदमी का काम करना पड़े, ऐसा उनको हो सकता है कर्क राशि वालों को। देखिए कर्क राशि वालों को अभी ये ढैया जो चालू हो रहा है, इसके लिए क्या कर सकते हैं, एक तो हर शनिवार को शनिदेव का दर्शन करे, रोज हनुमान चालीसा का पाठ करे, बजरंग बाण का पाठ करे, हनुमान जी का पूजा करे, तो उनके लिए थोड़ा रिलीफ रहेगा। और देखो कर्क राशि वालों को गाड़ी बहुत सोच समझ के चलाना चाहिए, किधर भी निवेश करने से पहले दस बार सोच समझ के बराबर अपना बजट देखकर ही अगर निवेश करेंगे कर्क राशि वालों के लिए अच्छा रहेगा। कर्क राशि के जो माता पिता हैं उनके बच्चों को कष्ट हो सकता है, उनके बच्चों के द्वारा उनको कष्ट हो सकता है, तो इसको थोड़ा बच्चों के अपब्रिंगिंग पे या बच्चों के एक एक्टिविटीज पे, बच्चों के जो खान पान पे, उस पे थोड़ा कर्क राशि वालों को ध्यान देना जरूरी है।
अगला है राशि अपना सिंह राशि, जो सूरज का राशि है। दर्शकों, सिंह राशि वालों के लिए ये साल अच्छा रहेगा 2023। आ, नया उनको कामकाज करने का मौका मिलेगा, पार्टनरशिप्स में नया आयाम मिलेंगे, पति पत्नी का जो भी आ, समा, सा, सा, सामंजस्य जो अभी तक का थोड़ा बहुत टंटा तकरार में था वो अच्छा होगा। और कर्क ये सिंह राशि वालों के लिए आ, अभी तक का जो काम उनके बन नहीं रहे थे, एग्जाम्स दे रहे थे, पास नहीं हो रहे थे, या फिर कुछ बड़ा कुछ काम चालू, नया कुछ काम चालू करने वाले थे, वो नया काम भी उनका सिद्ध होते दिखाई देगा ये 2023 में, क्योंकि गुरु अष्टम भाव से लेकर नवम भाव में गुरु गोचर करेंगे। हालांकि गुरु चंडाल योग में रहेंगे लेकिन उतना, उतना असर नहीं होता, क्योंकि नवम स्थान रहने से गुरु उधर स्ट्रांग हो जाता राहु के मुकाबले। तो गुरु अपना कारकत्व करते हुए उनको अच्छा प्रमोशन देना, अच्छा नाम देना, धर्म, गुरु धर्म और अपने माता पिता का सेवा करने का योग मिलता सिंह राशि वालों को। और सिंह राशि वालों के लिए पार्टनरशिप में अच्छा योग बनता, नया कुछ काम करने का, बच्चों के थ्रू उनको फायदा होना, बच्चों को फायदा होना, बच्चों के वजह से उनको फायदा होने का योग बनता है सिंह राशि वालों को। हालांकि थोड़ा सा राहु केतु का गोचर थोड़ा सा अक्टूबर के बाद, अक्टूबर, अक्टूबर के बाद जो दूसरे और अष्टम स्थान में जो राहु केतु का गोचर होने वाला ये साल 2023 के अक्टूबर में, वो तब अक्टूबर के बाद थोड़ा सा फाइनेंशियल या फैमिली के संबंधित प्रॉब्लम हो सकता है सिंह राशि वालों को। लेकिन कुल मिला के ये साल बहुत अच्छा जाएगा सिंह राशि वालों के लिए। पिछले साल है 2022 के मुकाबले, उसको एक नजर रखते हुए 2022 से भी अच्छा 2023 सिंह राशि वालों के जाने वाला है। दर्शकों, अगला है अपना कन्या राशि, जो बुध का राशि है। देखिए, कन्या राशि वालों को कैसा था ये जो पहला 2023 में, दो हज़ार, सॉरी, 2022 में जो कन्या राशि में जो शनि का गोचर रहा वो बिल्कुल अच्छा नहीं रहा कन्या राशि वाले के लिए। उनके संतान पक्ष के लिए अच्छा नहीं था, उनके कामकाज के लिए अच्छा नहीं था, और उनका मन का जो कामकाज या मन का जो स्थिति है वो थोड़ा सा डावाडोल रहा, मन चिंतित रहा, बहुत कुंतित रहे, वो परेशान रहे कन्या राशि वाले। और हालांकि गुरु का गोचर अच्छा था उनको, लेकिन शनि का दृष्टि गुरु पे रहना और गुरुबल पूरे तरीके से काम नहीं करने का योग बनता था। अभी ये 2023 में एक बहुत अच्छा घटना घट रहा है कन्या राशि के लिए। एक तो शनिदेव मकर राशि से कुंभ राशि में गोचर करेंगे, छठे स्थान में गोचर करेंगे, तो कन्या राशि के लिए बहुत अच्छा इसका परिणाम मिलेगा। इसमें एक ही है कि गाड़ी सोच समझ के चलाए, बाकी कामकाज में तरक्की रहेगा, पैसे पाने का बंदोबस्त अच्छा रहेगा, शत्रुओं पे विजय या शत्रु से जो परेशानी थी अभी तक का, वो शत्रु उनके सामने शांत होंगे, शत्रुता मिटेगा। और जो लोग जो जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में कंटेस्ट कर चुके थे कन्या राशि वाले, उनको सफलता मिलेगा। लेकिन खास करके ये ध्यान रखें कि कन्या राशि वाले सभी जो भी अपना जरूरी काम है वो काम थोड़ा सा अप्रैल के पहले अगर निपटा लेंगे, अप्रैल के पहले अगर उस चीज़ को कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। क्योंकि अप्रैल के बाद क्या है, कन्या राशि वालों को थोड़ा सा गुरु का जो गोचर है वो अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि अष्टम में गुरु गोचर करेगा, एक तो राहु के साथ गुरु चंडाल योग बनाएगा तो हाजमे का प्रॉब्लम, पेट संबंधी प्रॉब्लम, पैसे पानी का टेंशन, अब बिजनेस जो कर रहे हैं उनको बिजनेस में कमियां आना, परेशानी होना और अचानक कोई ना कोई झूठा अपवाद उनके ऊपर आना या ऐसा कुछ होना जिसकी वजह से उनको निराशा होए। खास करके ये ध्यान रख के जो मैरिड कपल है, जो पति पत्नी यानी जिनके पति या पत्नी जो भी कन्या राशि के हैं, वो मैरिड कपल में अपने रिश्ते को लेके बहुत ध्यान देना चाहिए या अपने पति या पत्नी के तबीयत को लेके बहुत ध्यान देना चाहिए, अपने माता के स्वास्थ्य को लेके भी बहुत सजग और जागरूक होना जरूरी कन्या राशि वाले। कन्या राशि वाले देखो क्या करना चाहिए, गुरुवार के दिन हो सके तो गुरु के मंदिर जाकर आए, या गुरुवार के दिन कोई भी गुरु अपने जो पुराने जो गुरु हैं या जिनको गुरुजनों को मानते हैं, उन गुरुवार के दिन जाकर उनको थोड़ा सा केला वगैरह या फिर कोई मीठा वगैरह दान कर उनको उनको देकर, भेंट देकर, पैसे पाने दे, उनको चरण नमस्कार करके आए। हो सके तो रोज कन्या राशि वाले अपने माता पिता के चरण छूएंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। गुरु का गोचर जो खराब जाएगा वो अच्छा जाएगा। तो ये कन्या राशि वालों के लिए शनि का जो गोचर है बहुत अच्छा रहेगा, गुरु का गोचर मध्यम रहेगा। तो कुल मिला के कन्या राशि वालों के लिए ये 2023 रहेगा, जो आएगा वो मध्यम रहेगा, बहुत ही अच्छा करके नहीं बोला जा सकता, लेकिन बिल्कुल बुरा भी नहीं रहेगा, बशर्ते थोड़ा सा गुरु का ये मैंने जो बोला उपाय कर लेंगे, गुरु के मंदिर जाना, गुरुवार के दिन गौ माता का सेवा करना वगैरह कर लेंगे तो कन्या राशि के लिए डरने वाली कोई बात नहीं, बहुत अच्छा रहेगा। देखिए अगला है अपना तुला राशि। तुला राशि शुक्र का राशि है। तुला राशि वालों के लिए जैसे राहु केतु अपने लगन में गोचर कर रहे हैं उनके, यानी सप्तम में राहु, लगन में केतु है, उसके ऊपर शनि की दृष्टि है। 2022 में उनका थोड़ा सा काम काज, उनका लेखा जोखा, उनका जो मनस्थिति है बहुत खराब था, अच्छा नहीं था। हालांकि तुला राशि वालों के लिए 2022 अच्छा नहीं गया, बेकार गया बोल सकते हैं, परेशानी रहा उनको हर चीज़ का। लेकिन 2023 में ये सारे चीज़ें बदलते हुए दिखाई देगा। नया संतान प्राप्ति का योग बनता है, जो संतान एक्सपेक्टेड है तुला राशि वालों को संतान प्राप्ति का योग बनता, पार्टनरशिप्स में उनको अच्छा फायदा मिलेगा। माता का स्वास्थ्य जो अभी तक का थोड़ा बिगड़ा था वो अच्छा होगा। और तुला राशि वालों के लिए जो राहु केतु का भी गोचर था वो भी, हालांकि अक्टूबर के बाद राहु केतु फ्री होगा उनके राशि से, अब के राहु का बल मिलेगा, केतु का उनको थोड़ा सा ऐसा रहेगा, लेकिन क्या है पूरा साल उनको राहु केतु लगन में रहने से थोड़ा पार्टनरशिप्स हो गया, पति पत्नी में स्वास्थ्य पे ध्यान देना है, लेकिन गुरु बल रहना और शनि के ढैया से ढैया से उनको मुक्ति मिलना तुला राशि वालों को, तो ये साल 2023 उनके लिए अच्छा रहेगा। 2022 के बस, मुकाबले 2023 बहुत अच्छा रहेगा। नया कामकाज मिल सकता, नया कुछ काम कर सकते, पति पत्नी में सामंजस्य बना रहेगा, नया प्रॉपर्टी लेने का या जो पढ़ाई कर रहे बच्चे जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स देना चाह रहे थे उनके लिए बहुत अच्छा योग बनता 2023 में। अप्रैल के बाद उनको तुला राशि वालों को बहुत अच्छा रहेगा। आ, और हर एक काम में, हर फील्ड में, हर एक जीवन के हर फील्ड में वो सक्सेसफुल होने का योग बनता है।
देखिए अगला है अपना वृश्चिक राशि। देखिए वृश्चिक राशि वालों के लिए कैसा, शनिदेव अभी दो हज़ार तेईस में आ, मकर राशि से कुंभ राशि में गोचर करेंगे और गुरु ग्रह पंचम से षष्ठ में यानी मीन राशि से मेष राशि में गोचर करेंगे, तो इसका प्रभाव मेष वृश्चिक राशि वालों के लिए उतना अनुकूल नहीं होगा। इसका थोड़ा परेशानी वाला हो सकता। क्यों कि 2023 में जैसे राहु केतु आकर उनके छठे और बारहवें स्थान पे हैं, तो राहु केतु का बल तो है उनको, राहु का बल है, केतु का उतना नहीं है। लेकिन क्या होगा, जैसे ही शनिदेव मकर राशि से कुंभ राशि में गोचर करेंगे, उनको ढैया चालू होगा। ढैया के चलते कामकाज में मंदी हो गया, परेशानी हो गया, प्रॉपर्टी संबंधित इश्यूज जो भी हैं वो थोड़े से बनेंगे, प्रॉपर्टी नया बनने का या कुछ करने का वो धीरे धीरे बनेगा, लेकिन कामकाज के अंदर मंदी हो गया, परेशानी हो गया, माता के स्वास्थ्य को लेके थोड़े परेशान हो गया और उनको कामकाज में परेशानी, जो काम कर रहे वो काम में उतना लाभ नहीं मिलना। हालांकि स्वक्षेत्री अपना गुरु अपना मूल त्रिकोण राशि में यानी अपने कुंभ राशि में गोचर करने से ढैया का जो इफेक्ट है वृश्चिक राशि वाले कम रहेगा, लेकिन ढैया होने के चलते उनको ढैया का जो परिणाम है, जैसा कामकाज नहीं होना, पैसे पाने का जुगाड़ नहीं होना, मन खिन्न रहना, दुखी रहना, या उनको जो मुंह में मुंह तक का आता नहीं वाला मुंह से छीन जाना, ऐसा कुछ होने का योग बनता है। वो भी खास करके अप्रैल के बाद जब गुरु अपने मीन राशि को छोड़कर मेष राशि में जब प्रवेश करेंगे, तब उनको बच्चों को टेंशन, बच्चों के वजह से टेंशन, और जो उन, उन्होंने अभी हार्ड वर्क किया है 2022 में, उसका फल उनको जो भी मिलेगा अप्रैल के पहले मिल सकता है। अप्रैल के बाद वो चीज़ें मिलना उनको मुश्किल हो जाएगा, परेशानी में जाएंगे। और जो लोग थोड़े बहुत स्वास्थ्य संबंधी परेशानी में जूझ रहे हैं ऑलरेडी वृश्चिक राशि वाले, उनके लिए स्वास्थ्य थोड़ा सा कमियों वाला रहेगा 2023 के बाद, 2023 अप्रैल के बाद। और उसको लेके, स्वास्थ्य को लेके बहुत ही उन्होंने केयरफुल। कौन कौन लोग, जो लोग आ, अपना लीवर को, लीवर से बीमारी संबंधित है, पेट से बीमारी संबंधित है, जो लोग अस्थमा दमे का बीमारी जो लोग संबंधित है, उनको परेशानी होने का योग बनता। और लेकिन एक बात है, वृश्चिक राशि वाले जो शेयर मार्केट में काम करते हैं उनको अच्छे मार्केट ट्रेंड को देखकर अगर निवेश करते हैं, अच्छा एक्सपीरियंस मैच्योर तरीके से अगर शेयर मार्केट में अगर वो इन्वेस्ट करते हैं, तो वृश्चिक राशि वालों को शेयर मार्केट को लेके फायदा होने का योग बनता। रही बात कामकाज को लेके, वृश्चिक राशि वाले क्या कर सकते हैं, एक तो शनिदेव के मंदिर जाना है, दर्शन करना है शनिवार को, और शनिवार के दिन खास करके मांस मज्जा मदिरा का सेवन नहीं करना। ये वृश्चिक राशि करके ही नहीं दर्शकों, बारह राशि वाले, सारे राशि वाले शनिवार के दिन मांस मच्छी और अपना मदिरा यानी लिकर और नाखून काटना, बाल काटना, ये सारे चीज़ें शनिवार के दिन अगर नहीं करते हैं, वर्जित करते हैं काम करना, तो उनके ऊपर शनिदेव का विशेष कृपा और नवग्रहों का विशेष कृपा अच्छा अपाप होगा, अपने आप होगा, तो उससे उनको उन्नति मिलेगा।
तो दर्शकों, अभी अगला हम बात करते हैं धनु राशि के बारे में। देखिए, धनु राशि आके जैसे आपको मालूम है बृहस्पति का राशि है। धनु राशि धनु राशि आकर ये साल उनको जनवरी सत्रह के बाद उनको साढ़े साती से उनको मुक्ति मिल रहा है सारे धनु राशि वालों के लिए। तो ये धनुराशि वालों के लिए ये साल बहुत अच्छा जाने वाला है। खास करके अप्रैल के बाद बहुत अच्छा उनको आयाम मिलेगा धनुराशि वालों को। जो जो काम उन्होंने तय किया था, जो जो काम उन्होंने मन में माना था, भाई हमको ये करना, ऐसा करना, टारगेट रखा था, वो सारे पूरे होंगे धनुराशि वालों के। और ये 2023 में धनुराशि वालों को खास करके कुछ नया काम करना, नया कुछ उद्योग शुरू करना, नया यात्रा करना, नया प्रॉपर्टी खरीदना, बच्चों को बहुत अच्छा कुछ होना, बच्चों के वजह से इनको कुछ अच्छा होना, ये सारे चीज बनते हैं। धनुराशि वाले क्या करना है, एक तो भगवान सूरज को जल चढ़ाना ना भूले नियम नियमित तरीके से। और धनुराशि वालों के लिए एक तो हनुमान जी का पूजा करें, और हो सके तो क्या करना धनुराशि वाले बजरंगबली के मंदिर में मंगलवार के दिन हो सके तो बूंदी के लड्डू अगर दे सकते हैं, एक पाव तो वगैरह आधा किलो, बहुत अच्छा रहेगा धनुराशि वालों के लिए। क्योंकि अगर हम लोग वर्ष पर वर्ष कुंडली देखते हैं तो मंगल छठे स्थान में धनुराशि गोचर करने से थोड़ा सा मंगल का विपरीत फल मिलता है। ये करने से मंगलवार के दिन थोड़ा अच्छा हो जाएगा, उनका जो मंगल का जो दोष है वो निकल जाएगा। लेकिन कुल मिला के धनुराशि वाले के लिए 2023 साल बहुत अच्छा रहेगा। आप ये साल वेस्ट न करें। अप्रैल के बाद खास करके जो जो आपके काम रुके पड़े हैं, जो जो आपके काम पेंडिंग पड़े हैं, वो सारे के सारे काम आप निपटा सकते हैं धनुराशि वालों के लिए। अगला है राशि अपना मकर राशि, जो शनिदेव का राशि है। दर्शकों देखिए, मकर राशि वालों के लिए जैसे साढ़े साती चल रहा है, अभी शनिदेव अभी तक का मकर राशि में ही अपने स्वराशि में चल रहे थे, अपने जन्म स्थान जन्म राशि में चल रहे थे शनिदेव। अभी 2023 के जनवरी के 17 तारीख के बाद शनिदेव अपने कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। तो कुंभ राशि में प्रवेश करने से मकर राशि अभी तक का जो शारीरिक पीड़ा झेल रहे थे, परेशानी झेल रहे थे, बच्चों को लेके, फैमिली को लेके, अड़ोस पड़ोस के लोग लोगों को लेके, भाइयों को लेके, पति पत्नी के टंटा तकरार को लेके जो झेल रहे थे मकर राशि वाले, ये सारे चीजों में उनको मुक्ति मिलते हुए दिखाई दे रहा है। और धनुर ये सॉरी ये मकर राशि वालों को ये साल जिन्होंने जिनका शादी होने को है, जिन्होंने जो शादी करने के एक्सपेक्टेड है, उनको शादी होने का पूरा योग बनता है। और जो लोग समझो पति पत्नी के अंदर मकर राशि के पति पत्नी के अंदर जो टंटा तकरार वो भी समाप्त होगा, पार्टनरशिप्स में नया कुछ समझौता हो गया या पार्टनरशिप्स को बल मिलेगा। और जो ऑफिस में काम करते हैं उनको भी नया धन धन आयाम के धन कमाने का, पैसा कमाने का योग बनता है। और खास करके जो लोग बिजनेस में हैं धनु राशि वाले, अभी तक का जो थोड़ा सा परेशानी था, कामकाज को मन, कामकाज में मंदी था, या जो जितना मेहनत करने के बाद भी उनको सफलता नहीं मिल रहा था, वो सारा सफलता मिलते दिखाई दे रहा है धनु राशि वालों के लिए।
सॉरी मकर राशि वालों के लिए। देखिए, मकर राशि वालों के लिए क्या करना है, साढ़े सात ही चल रहा है, एक तो शनिदेव का दशा है और राहु केतु भी उतना कुछ खास नहीं गोचर में। उन्होंने क्या करना चाहिए, भगवान शंकर के मंदिर में जाकर अगर रुद्राभिषेक कराते हैं, भगवान शंकर को वो भी नहीं होता समझो, तो भगवान शंकर के मंदिर जाकर हर सोमवार को और शनिवार को दूध और अपा पंचामृत, अगर कुछ भी नहीं होता, दूध पानी चढ़ा के अगर भगवान शंकर को नमस्कार करते हैं, बेलपत्र चढ़ाते हैं, तो मकर राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। और एक एक खास काम करें मकर राशि वाले, हो सके तो पूरे साल में कभी भी एक बार भगवान काल भैरव का दर्शन कर ले, उज्जैन में कर ले, या फिर अपने nagpur में ही तीन चार स्थान पे काल भैरव भगवान मंदिर है, वहां पे जाकर काल भैरव को पूजा दे दे, नमस्कार कर ले। ये, ये काम कर शनिवार को करें तो बहुत अच्छा है। शनिवार को नहीं जमता तो रविवार को अवश्य करें, तो मकर राशि वालों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। बशर्ते साढ़े साती संबंध जाने शनिवार को मांस मज्जा यानी मांस मच्छी नहीं खाना, नॉनवेज नहीं खाना है, लिकर का शराब का सेवन नहीं करना है, और अपना नाखून नहीं काटना है, बाल नहीं काटना है। और खास करके जैसा मकर राशि वाले को साढ़े सात चल रहा है तो शनिवार के दिन सर पे तेल न लगाए, तो इससे मकर राशि वाले को बहुत लाभ होगा। देखिए ये मक-, हो गया मकर राशि के लिए। अगला है अपना कुंभ राशि। देखिए कुंभ राशि के लिए अभी शनिदेव का गोचर बारहवें में था, तो बारहवें से अभी लगन में आएंगे, यानी अपनी ही राशि कुंभ राशि में आएंगे। कुंभ राशि वालों के लिए शनिदेव कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे सत्रह तारीख को, तो इससे कुंभ राशि वालों के लिए थोड़ा सा परेशानी बढ़ेगा, स्वास्थ्य संबंधित परेशानी बढ़ सकता है, पैसे पानी संबंधित परेशानी बढ़ सकता है, काम काज को लेके परेशान हो सकते हैं। जो वो काम करते हैं, मेहनत करते हैं, उसमें थोड़ा सा उनको मेहनत ज़्यादा लगेगा। हालांकि गुरु का गोचर अभी कैसा अप्रैल तक का है, तो अप्रैल दो हज़ार तेईस तक का जो जो इंपॉर्टेंट काम है कुंभ राशि वाले वो निपटा ले। अप्रैल तेईस के बाद थोड़ा सा काम करने में, यानी तेईस, दो हज़ार तेईस अप्रैल के बाद थोड़ा सा काम काज करने में दिक्कत जाएगा, क्योंकि गुरु, गुरुबल उनको गुरु मीन राशि से लेके मेष राशि में आने से गुरुबल निकलने की वजह से थोड़ा काम काज में परेशानी रहेगा, तबियत संबंधी परेशानी हो सकता है। अगर किसी को पेट संबंधी समस्या है, या फिर किसको लीवर संबंधी समस्या है, या फिर जिनको हड्डियों संबंधित परेशानी है, उनको समस्या बढ़ सकता है कुंभ राशि वालों को। लेकिन कुंभ राशि वाले क्या करना है, सेम जैसे ही मकर राशि को मैंने बताया, शनिवार के दिन मांस मच्छी का सेवन नहीं करना चाहिए, शराब लिकर का सेवन नहीं करना चाहिए, नाखून अपना हेयर कटिंग हो गया, सर पे तेल लगाना अगर शनिवार को न करे तो उनको साढ़े से चल रहा है तो ये अच्छा रहेगा। कुंभ राशि वालों को कुल मिला के दो हज़ार तेईस मध्यम जाएगा, ना बहुत बुरा जाएगा ना बहुत अच्छा जाएगा। लेकिन अगर बजरंगबली का सेवा करते हैं, हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं, शनिदेव के मंदिर में जाके तेल का दान करते हैं कुंभ राशि वाले, तो उनके लिए बहुत अच्छा फल मिलेगा।
अगला है दर्शकों अपना मीन राशि, आखिरी राशि है। देखिए मीन राशि का जो स्वामी है गुरु हैं। मीन राशि वालों के लिए 2023 मिला झुला रहेगा। हालांकि 2023 में मीन राशि वालों को साढ़े साती चालू होगा फिर से, यानी मकर वक्री थे अभी मार्गी होकर शनिदेव फिर से कुंभ राशि में एंटर करेंगे। तो कुंभ राशि में जैसे प्रवेश करेंगे शनिदेव उनको साढ़े साती चालू होगा। साढ़े साती के चलते चालू होते चलते क्या होगा, एक तो थोड़ा सा स्वास्थ्य में थोड़ा सा उन्नीस बीस गिरावट रहेगा, कामकाज में मंदी रहेगा और आ, एक तो पैसे पानी को लेके थोड़ा सा टाइटनेस है, जुगाड़ कम रहेगा पैसे पानी का, फैमिली को लेके थोड़ा चिंतित रहेंगे, ज़्यादा मेहनत करने के बाद सफलता मिलेगा आ, मीन राशि वालों को। आ, मीन राशि वालों के लिए एक तो एक देखो एक अच्छा ये भी बुरा परिणाम, एक बुरा परिणाम, अच्छा एक बुरा अच्छा परिणाम ये रहेगा, इनको बहुत घूमने को मिलेगा। अभी कैसा 2023 में बहुत भ्रमण करेंगे शनि, कराएंगे शनिदेव, बहुत घुमाएंगे। ये अलग बात है कि वो भ्रमण का जो तरीका है वो किस प्रकार से प्लान करते हैं, नहीं तो अगर अनप्लान्ड तरीके से बिना सोचे समझे अगर उन्होंने ट्रैवल का या फिर किधर बाहर निवेश करने का सोचा, फॉरेन ट्रिप का, वो व्यथा व्यर्थ जाएगा, यानी बहुत परेशानी वाला जाएगा। अगर बराबर व्यवस्थित प्लान करके बराबर शेड्यूल सेट करके अगर करते हैं तो उनके लिए फायदेमंद रहेगा। लेकिन मीन राशि वालों के ये एक अच्छा है कि तीर्थ यात्रा बहुत करेंगे 2023 में। और मीन राशि वालों को गुरु का गोचर जो बाहर 2023 में अप्रैल के बाद जो चालू होने वाला है वो गुरु बल चालू होगा उनको दो हज़ार अप्रैल तेईस, दो हज़ार तेईस के अप्रैल के बाद। तो जो गुरुबल आ रहा है उनको, वो गुरुबल उनको जो मीन राशि वाले शादी के इच्छुक हैं उनको शादी कराएगा, आ, जिनको प्रमोशन चाहिए उनको प्रमोशन दिलाएगा, फैमिली के अंदर कुछ नया बनेगा, नया गाड़ी नया मकान कुछ लेने का योग बनता है। और मीन राशि वालों के लिए अभी तक का जो कामकाज में स्ट्रगल हो रहा था, हेल्थ संबंधी जो शिकायत थे वो शिकायत भी दूर होकर हेल्थ अच्छा हो जाएगा। और वो जो बोलेंगे या वो जो काम करेंगे उसमें उनको सफलता दिखाई देगा। लेकिन मीन राशि वालों के थोड़ा सा ये 2023 में कैसा थोड़ा सा वाणी का दोष बनता है, तो सोच समझ के बोले और तोल मोल के बोले मीन राशि वाले तो अच्छा रहेगा मीन राशि वालों के लिए। और मीन राशि वालों के लिए भी ये साढ़े साती का पहला चरण है, तो ये पहला चरण जो है साढ़े साती का, इसमें थोड़ा सा कामकाज को परेशानी और पैसे पाने को परेशानी, जैसे मैंने पहले बताया वैसा रहेगा। तो इसके लिए क्या करना है दर्शकों, एक तो अपना शनिदेव के मंदिर में तेल का दान करें और शनिदेव के, शनिदेव का हर शनिवार को दर्शन करें, हनुमान जी स्वयं बज-, बजरंग बली का सेवा करें, दर्शन करें और रोज हनुमान चालीसा का पाठ करें। और एक काम कर सकते हैं मीन राशि वाले, एक तो कहीं तालाब है, नदी है, किनारे पे बसते हैं लोग, तो मछलियों को आटे का गोला बना के डाले मछलियों को, या फिर ब्रेड या पाव वगैरह मछलियों को खिलाए, तो उससे उनका जो, जो गुरु चंडाल योग चाहे योग बन रहा है दूसरे में और साढ़े का जो योग बन रहा है उससे उनको थोड़ा रिलीफ मिलेगा, आराम मिलेगा।
देखिए, ये तो हमने जाना बारह राशि के, लेकिन एक बात मैं बोलना चाहूँगा दर्शकों के लिए, अगर अपना दिन अच्छा, अपना बारह राशि है, अपने बारह राशि के नौ ग्रह अपना अधिपति हैं, या सात ग्रह अपने अधिपति है, राहु के तो भले छाया ग्रह है, लेकिन एक बात बोलना चाहूँगा, हम सारे जितने बारह राशि वाले, एक तो हमारे माता पिता का मान सम्मान करें, उनका सेवा करें, हमारे गुरुजनों का मान सम्मान करें, उनका सेवा करें, और जो हमसे नीचे हैं उनको हेल्प करने का कोशिश करें, और जो दीन आर्थ और वो दुखी हैं उनका सेवा करें, पशु पक्षियों को दाना पानी खिलाएं, ये करना। और जो हमारे पास जो दुखी होकर आते हैं, हमारे विश्वास रखते हैं, उनको विश्वास का पालन करके चलने से हो सकता है शनिदेव साढ़े साती में या ढैया में या राहु केतु का जो भी है अपने को थोड़ा परेशानी हो सकता है, लेकिन जो लोग अपने माता पिता को, गुरुजनों को, अपने भाई बहनों के साथ, अपने जो सहकर्मी के साथ अच्छा चलेंगे, अच्छा करने का कोशिश करते हैं, एक अच्छा प्रेम से चलेंगे, उन पे सारे ग्रह कितने भी बुरे परिणाम हो लेकिन अच्छे फल देते जरूर है, बशर्ते आप आ, ये सारा पालन करें और अपने राशि भविष्य को जो सुना उसको आप ध्यान में रख के चले। तो मैं आशा करता हूं कि ये बारह राशि वाले भी 2023 में जो सुना गया, जो बोला गया, उसका पालन करेंगे और अपने आने वाले समय को बेहतर बनाएंगे, अपने कष्ट को कम कर सकते हैं। तो दर्शकों, ये था अपने 2022 का BCN news पर अपना भविष्य दर्शन कार्यक्रम में आचार्य श्रद्धानंद मोहन जी का अपना ये भविष्य बारह राशियों के लिए 2023 में कैसे रहेगा। तो दर्शकों, हमारा बारह राशि के लिए 2023 के लिए आपका कार्यक्रम ये रहा। तो आप सभी दर्शकों को 2023 का नए वर्ष का बहुत बहुत शुभकामनाएं। जय श्री राम।